यह जो हमन सोरेंजी की तीन टांग की सरकार चल रही है उसका घोसना पत्र का एक लाइन हम आपको दिखाना चाहेंगे यह घोसना पत्र है कॉंग्रेस की पाराज सिक्षकों को नियमित करने के लिए आवस्यक कदम उठाएं और यह हमारे मुखमंत्री के पार्टी घारधन मुट्टी मुर्चा का घोसना पत्र है जिसमें इन्होंने पहले ही प्रिखा है कि पाराज सिक्षकों को समान जनक सेवा सर्तों के साथ बेतन निर्धारन की कारवाई की जाएगा यानि उनको नियमित किया जाएगा ये दोनों इनके घोसना पत्र है अब आप सोच रहे होंगे कि इस घोसना पत्र की आज ग्या वो सकता पड़ गए चुकि आपने देखा होगा आज के समाचार पत्र में एक विग्यापन निकाला गया है और ये उस विग्यापन का मुल्क कौपी हम लोग ले करके आपके बीच में आये हैं चब्विस हजार एक पदों पर सिक्षकों के बहाली के लिए कि आज ये समाचार पत्र में प्रमुक्ता से ख़बर छपी है 26001 सिक्षक के आप भाली करने जा रहे हैं तो सबसे पहला सवाल तो यह यहीं से खड़ा हो रहा है कि इसमें नियोजन निती आपकी क्या है कौन से नियोजन निती पर आप 26001 सिक्षक को बहाल कर दो और जब नियोजन निती होगा तो उसमें सोभावी कुरुप से अस्थानिय निती होगी तो आप बताइए कि आपकी अस्थानिय निती क्या है सबसे पहले सरकार के अधिकारी या सरकार के प्रवक्ता आकर के जहारखंड प्रदेश के इवा को यह बतलाने का काम करें कि वो किस नियोजन निती पर और किस अस्थानिय निती पर 26,000 सिक्षकों को बहाली करने जा रहे हैं कुछ दिन पहले आप लोगों ने मुख मंत्री के भासन को सुना होगा तो उन्होंने कहा कि 1932 हमारा मुद्दा आज भी जिन्दा है उनके बक्तब्य से ही ऐसा लगता है कि मुख मंत्री के लिए 1932 के वल एक मुद्दा है संकल्प नहीं है वो राजनितिक मुद्दा है भारतिये जंता पाटी कोई राजनितिक मुद्दा नहीं उठाती है वह संकल्प लेती हम लोगों ने संकल्प लिया कि राम मंदिर बनाएंगे ये हमारा राजनितिक मुद्दा नहीं था ये हमारा संकल्प था हम लोगों ने बनाया हम लोगों ने कहा कि धारा 370 हटाएंगे कास्मिर से ये मुद्दा नहीं था ये राजनितिक संकल्प था और ये हम लोगों ने करके देश और दुनिया को दिखाया धारा 370 हटाया लेकि कि आपका जो 1932 मुदा ही है वो संकल्प आपका नहीं है यह जारखन प्रदेश की जंता और रिवा समझ गए हैं कि आप ठग करके भोट लेने का काम किये और ठगों के सरदार आप बन गए है यह जो आपके मंत्री है वो ठग है और ठगों के राया आप है आप क्रिप्या करके यह बताएं कि यह जो नियोजन आप 26,000 लोगों को लेने जा रहे हैं इसमें क्या 1932 के अधार पर आप नियोजन उन लोगों को दिजिएगा 1936 के अधार पर दिजिएगा 1938 के अधार पर दिजिएगा या किस अधार पर आप दे रहे हैं पहले तो मुख मंत्री को आ करके यह बात अस्पष्ट करना चाहिए चुकि जो संकल्प निकला है जो इसमें कहीं के अस्पष्ट नहीं है कि इनकी अस्थानिये नितिक क्या है और इनका निय नितिक मुद्दा है और इस मुद्दा के अधार पर यह जार्खन प्रदेश के युवा के भविष्ट के साथ खिलवार कर रहे हैं अब आप बताइए कि यह जो 26000 सिक्षकों का बहाली कर रहे हैं कि इसमें कंडिशन इन्होंने लगाया है कि के वर्ट जो प्रसिक्षित लो भूंगे वही इस एक्जाम में बैठें कि आप मुखमंत्री जी आपसे ही यह प्रदेश की जनता जानना चाहती है कि क्या 2019 में जहार्खन में ऐसा नियम देश के लिए देश के परिपेख्ष में जहार्खन में भी ऐसा नियम बना है कि प्रतेएक साल टेट की परिक्षा होनी चाहिए अगर ऐसा है तो 2016 से लेकर के 2023 तक टेट की परिक्षा क्यूं नहीं की गई अब 2016 से 2023 के बीच में अगर आप गैर सरकारी आकड़े देखेंगे जो हम लोगों को राजनितिक आकड़े हम लोगों को मिले है उसमें लगभग आठ लाख लोग बीएड और डीएलेड किये यानी वो सिख्षक के पातरता को कुरा करते हैं केवल टेट के एक्जाम नहीं होने से वो बंचित हो जाए यानी आठ लाख हीवा को जो समानता का अधिकार है नियोजन के लिए वो आप उससे उसको बंचित कर रहा है वो बच्चे इसमें अपियार नहीं हो पाएंगे जिनके माँ बाप भूखे पेट रह करके अपने बच्चों को पढ़ाये बीएड और डियेलेड कराया उनको टेट की परिच्छा नहीं होने से वो बच्चे इस परिच्छा से बंचित हो जाएगी यह बहुत दुर्भाग पुनी स्थिती है अभी तक साढ़े तीन साल के दर्मियान एक भी टेट का परिच्छा यह निकम्मी और नलायक सरकार ने करने का काम नहीं किया तफकॉन XT 600 HCR TNT रिवा पहले भी बोला था अगर घर को बनाना है एक्स्ट्रा तफ तो आप भी दिखा सेते अपनी हेरो पंती तफकॉन XT के साथ